हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अंग्रेजी हिजी पर। आज हम लोग क्लास 6th के एसएसटी के Geography के सारे चैप्टर्स के जितने भी इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं उन सभी को सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला वर्ड है सोलर सिस्टम। सोलर सिस्टम का मतलब होता है सौर मंडल। इसमें हम लोग सन और सन के अलावा और जितने सेलेस्टियल बॉडीज होते हैं जिसमें प्लेनेट, सैटेलाइट्स, एस्टेरॉइड्स ये सब आते हैं, उन सभी को मिलाकर सोलर सिस्टम बोलते हैं। एस्ट्रोनॉमर का मतलब होता है खगोलविद। ये वे व्यक्ति होते हैं जो सेलेस्टियल बॉडीज का अच्छे ढंग से अध्ययन करते हैं, रिसर्च करते हैं, तो उन्हें एस्ट्रोनॉमर बोलते हैं। सेलेस्टियल बॉडी खगोलीय पिंड। सेलेस्टियल बॉडी में प्लैनेट्स आ जाएंगे, सैटेलाइट्स आ जाएंगे, एस्टेरॉइड्स आ जाएंगे, ये सारे सेलेस्टियल बॉडीज़ के पार्ट है जिन्हें हिंदी में खगोलीय पिंड बोलते हैं। प्लैनेट का मतलब ग्रह होता है। ये वो सेलेस्टियल बॉडी होता है जो सन के चारों तरफ एक फिक्स्ड ऑर्बिट में मूव करता है, तो वो प्लैनेट कहलाता है। सैटेलाइट का मतलब उपग्रह। प्लैनेट के चारों तरफ जो सेलेस्टियल बॉडी मूव करता है, रिवॉल्व करता है, उसे हम सैटेलाइट बोलते हैं। ऑर्बिट का मतलब कक्षा या ग्रह पथ। तो ऑर्बिट वो पाथ होता है जिस पर कोई प्लेनेट सन के चारों तरफ मूव करता है, तो उसे ऑर्बिट, जिसे हिंदी में हम कक्षा या ग्रह पथ बोलते हैं, मतलब जिस पथ पर ग्रह मूव करता है। रिवॉल्व का मतलब होता है घूमना। इसमें क्या होता है कि कोई सेलेस्टियल बॉडी किसी किसी दूसरे सेलेस्टियल बॉडी के चारों तरफ पूरे फुल बॉडी मूवमेंट करता है, मतलब उसका पूरा बॉडी मूव करता है। रोटेट का मतलब होता है कि अपने एक्सिस पर मूव करना, जैसे अर्थ अपने एक्सिस पर रोटेट करता है, मूव करता है। एस्टेरॉइड का मतलब होता है क्षुद्र ग्रह। तो एस्टेरॉइड्स वैसे सेलेस्टियल बॉडीज हैं जो कि मार्स और जुपिटर प्लेनेट के बीच में पाए जाते हैं, लगभग 500 किलोमीटर के बेल्ट में, और ये सन के चारों तरफ रिवॉल्व करते हैं। इन्हें कहा, इन्हें सेमी प्लेनेट की कैटेगरी में भी रखा जाता है कि ये प्लेनेट बनते बनते रह गए। मीटियोर्स का मतलब उल्काओं होता है। तो मीटियोर्स वैसे स्मॉल प्लेनेटरी मासेज होते हैं जो कि हमारे एटमॉस्फेयर में इंटर करते हैं और जल जाते हैं, और जो जलते नहीं हैं वो हमारे अर्थ के सरफेस पर आ जाते हैं, जिन्हें मीटियोरॉइड्स बोलते हैं। टेलीस्कोप का मतलब होता है दूरदर्शी, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिससे हम लोग दूर की चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं। क्रेटर मतलब कटोरे की आकृति की खड्डा या खड्डा। कॉमेट का मतलब धूमकेतु होता है। तो ये स्मॉल बॉडीज होते हैं जिसमें हेड होता है, एक लॉन्ग ल्यूमिनस टेल होता है, ठीक है, डस्ट और फ्रोजन गैसेस से बने होते हैं। ग्लोब का मतलब मानचित्र, थ्री डायमेंशनल शेप होता है अर्थ का, उसको रिप्रेजेंट करता है। मैप मतलब मानचित्र, जिसमें हम लोग अर्थ के किसी पार्ट को या पूरे अर्थ को एक फ्लैट सरफेस पर रिप्रेजेंट करते हैं। कार्टोग्राफी का मतलब होता है मानचित्र बनाने की कला। इनग्रेव्ड का मतलब होता है खुदा हुआ, किसी भी चीज़ पर खुदाई करके अगर कोई चीज़ लिखते हैं तो वो इनग्रेव्ड कहता है। फिजिकल मैप का मतलब भौतिक मानचित्र, ये वो मैप होता है जिस पर हम लोग फिजिकल रिलीफ फीचर्स को रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे माउंटेन, रिवर्स, प्लेटू, ये सब। पॉलिटिकल मैप का मतलब होता है राजनीतिक मानचित्र, जिस पर हम लोग town, city, state, nations, countries को रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो पॉलिटिकल मैप कहलाता है, ठीक है। फिजिकल मैप भौतिक मानचित्र, पॉलिटिकल मैप राजनीतिक मानचित्र। कार्टोग्राफी का मतलब होता है मानचित्र बनाने की कला। और ग्लोब और मैप में यही अंतर होता है कि मैप टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट होता है और ग्लोब थ्री डायमेंशनल, क्योंकि ग्लोब थ्री डायमेंशनल शेप को रिप्रेजेंट करता है अर्थ के।
उसके बाद है रेफरेंस पॉइंट, संदर्भ बिंदु। किसी भी चीज़ के मेजरमेंट करने के लिए, जैसे अर्थ के किसी लोकेशन को मेजर करने के लिए कोई ना कोई हम लोग रेफरेंस लेते हैं तो वो रेफरेंस पॉइंट कहलाता है। पोल का मतलब ध्रुव, तो पोल दो इंड पॉइंट्स हैं जो कि अर्थ का जो इमेजिनरी एक्सिस है उसके जो दो इंड पॉइंट्स हैं वो पोल्स कहलाते हैं, एक नॉर्थ पोल एक साउथ पोल। इक्वेटर का मतलब होता है विषुवत रेखा, जो अर्थ को ये वैसा सर्किल होता है या वैसा लैटिट्यूड होता है जो अर्थ को इक्वली टू पार्ट्स में डिवाइड करता है। हेमिस्फीयर का मतलब गोलार्ध, इक्वेटर जो अर्थ को डिवाइड करता है तो एक नॉर्दर्न हेमिस्फीयर हो जाता है, एक साउदर्न हेमिस्फीयर हो जाता है। लैटिट्यूड का मतलब अक्षांश, ये वो डिस्टेंस होता है अर्थ के सरफेस पर जो इक्वेटर के नॉर्थ या साउथ में हो सकता है, जो किसी प्लेस का एंगुलर डिस्टेंस होता है। और पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड्स वैसे ही बहुत सारे पैरेलल्स में इक्वेटर के होते हैं तो वो पैरेलल्स ऑफ लॉन्ग लैटिट्यूड कहलाते हैं। लॉन्गिट्यूड का मतलब देशांतर, ये दो पोल्स को ज्वाइंस करता है, सेमी सर्कल्स होता है और इक्वेटर को राइट एंगल्स पर कट करता है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का मतलब होता है कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न का मतलब मकर रेखा। ये लैटिट्यूड्स के एग्जाम्पल है। आर्कटिक सर्किल का मतलब आर्कटिक वृत्त, एंटार्क्टिक सर्किल का मतलब अंटार्कटिक वृत्त। टॉरिड जोन का मतलब उष्णकटिबंधीय, ये वो जोन होता है जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से लेकर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच का होता है और यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होता है। Temperate zone tropic of Cancer से लेकर आर्कटिक सर्किल नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और साउदर्न हेमिस्फीयर में ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से एंटार्क्टिक सर्किल के बीच के एरिया को हम लोग टेम्परेट जोन बोलते हैं, जहाँ पर रिलेटिवली टेम्परेचर कम होता है टॉरिड जोन के कंपेरिजन में। तो tropic of Cancer, tropic of Capricorn, Arctic circle, Antarctic circle से लैटिट्यूड्स के नाम है स्पेसिफिक, ठीक है। साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड को ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते हैं और साढ़े तेईस डिग्री साउथ लैटिट्यूड को tropic of Capricorn. Frigid zone का मतलब शीत क्षेत्र, ये होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आर्कटिक सर्किल और नॉर्दर्न पोल के बीच का एरिया और साउदर्न हेमिस्फीयर में एंटार्क्टिक सर्किल और साउदर्न पोल के बीच का एरिया। प्राइम मेरिडियन का मतलब प्रधान मध्याह्न रेखा, ये वो लॉन्गिट्यूड है जो जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड को क्रॉस करता है और ये इंग्लैंड में रॉयल ब्रिटिश ऑब्जर्वेटरी जो ग्रीनविच में है उससे क्रॉस होता है। इक्विनॉक्स का मतलब विषुव होता है, ये उस सिचुएशन को बोलते हैं जब डेज और नाइट इक्वल होता है, जैसे ट्वेंटी थर्ड सितंबर और ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को। तो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को वर्नल इक्विनॉक्स बोलते हैं, ट्वेंटी थर्ड सितंबर को ऑटम इक्विनॉक्स। सॉल्स्टाइस का मतलब होता है कि जब दिन लंबा हो और रात छोटा हो तो उसे सॉल्स्टाइस बोलते हैं, जिसे हिंदी में अयनांत बोलते हैं। रिम्स का मतलब क्षेत्र, जैसे माउंटेन प्लेटू। लिथोस्फेयर का मतलब होता है स्थल मंडल, स्थल से रिलेटेड जो पार्ट होता है अर्थ का वो स्थल मंडल। हाइड्रोस्फेयर का मतलब होता है जल मंडल। एटमॉस्फेयर का मतलब होता है वायुमंडल। कॉन्टिनेंट का मतलब महाद्वीप, एक बड़ा लैंड का एरिया जिसे हम कॉन्टिनेंट बोलते हैं। ओशियन का मतलब महासागर, प्लेटू का मतलब पठार और बायोस्फीयर का मतलब जैवमंडल। बायोस्फीयर वो एरिया होता है अर्थ के सरफेस, अर्थ के सरफेस के आसपास का, जहाँ पर सारे लाइफ फॉर्म एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। और प्लेटू माउंटेन के तुलना में फ्लैट उसका अपर टॉप होता है, ठीक है, तो वो प्लेटू कहलाता है, पठार। हाइड्रोस्फीयर मतलब जलमंडल, एटमॉस्फेयर मतलब वायुमंडल।
और कॉन्टिनेंट मतलब महाद्वीप। ओशियन तो पाँच ओशियन है और सेवन कॉन्टिनेंट है पूरे हमारे अर्थ पे, जिसे हमने सेग्रीगेट किया हुआ है, ठीक है। सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है एशिया और सबसे बड़ा ओशियन है पैसिफिक ओशियन, जिसे हम लोग हिंदी में महासागर बोलते हैं। पैसिफिक ओशियन का मतलब प्रशांत महासागर। सब कॉन्टिनेंट का मतलब उप महाद्वीप, उप महाद्वीप। जैसे इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात करते हैं तो उसमें इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश ये सारे कवर हो जाते हैं। इंडियन पेनिनसुला का मतलब भारतीय प्रायद्वीप। ये इंडियन इंडिया का वो पार्ट है जो कि तीन साइड से जल से घिरा होता है, जैसे कि साउथर्न पार्ट वो इंडियन पेनिनसुला कहलाता है। स्टैंडर्ड मेरिडियन का मतलब मानक भूमध्य रेखा। हर लॉन्गिट्यूड का अपना एक लोकल टाइम होता है, इसीलिए हर देश एक स्टैंडर्ड मेरिडियन को फॉलो करता है, जिससे कि टाइम में वेरिएशन ना हो। जैसे इंडिया के इसमें साढ़े बेरासी डिग्री थर्टी सॉरी बेरासी डिग्री थर्टी मिनट को हम लोग स्टैंडर्ड मेरिडियन मानते हैं। कोस्टल प्लेन का मतलब होता है तटीय मैदान, जो कोस्टल एरियाज के आसपास का प्लेन होता है, काफ़ी उपजाऊ होता है। मानसून क्लाइमेट का मतलब मानसूनी जलवायु। तो किसी भी देश में किस टाइप की क्लाइमेट होती है, तो इंडिया के क्लाइमेट को मानसूनी क्लाइमेट बोलते हैं, क्योंकि यहाँ मानसून से ही बहुत सारी चीज़ें रेगुलेट होती है, डिपेंड करती है। सीजन्स का मतलब मौसम है। एडवांसिंग मानसून का मतलब मानसून का आगमन। जैसे हमारे यहाँ जून से मानसून का आगमन शुरू होता है और लगभग जून से सितंबर के बीच हम लोग मानसून के आने को कहते हैं कि एडवांस कर रहा है, मानसून आ रहा है। रिट्रीटिंग मानसून का मतलब मानसून का लौटना, ये शुरू हो जाता है जैसे ही टेम्परेचर डाउन होता है अक्टूबर से, तो ये नॉर्दर्न प्लेन से जो मानसूनी विंड्स हैं वो वापस लौटने लगती है और नवंबर तक ये खत्म हो जाती है। एवरग्रीन फॉरेस्ट सदाबहार वन, वैसे वन जो कि टू, जहाँ पे 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश होती है तो वहाँ पे ये फॉरेस्ट पाए जाते हैं। डेसिडिवस फॉरेस्ट का मतलब पतझड़ वन, जहाँ पर 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर के बीच बारिश होती है तो वहाँ पे डेसिडिवस फॉरेस्ट पाए जाते हैं, जैसे झारखंड, छत्तीसगढ़ ये एरिया। और जो एवरग्रीन फॉरेस्ट है वो आपका पाया जाता है वेस्टर्न घाट में, नॉर्थ ईस्टर्न माउंटेन्स रीजन्स में, ठीक है, और अंडमान निकोबार आइलैंड में। कंजर्वेशन का मतलब संरक्षण, किसी भी चीज़ को बचाना। वाइल्ड लाइफ का मतलब होता है वन्य जीव जो वन में पाए जाते हैं जीव। हैबिटाट आवास, कोई भी ऑर्गेनिज्म जहाँ पे रहता है वो उसका हैबिटाट कहलाता है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का मतलब वन्य जीव अभ्यारण्य, जहाँ पर वाइल्ड लाइफ रहते हैं और उनको प्रोटेक्ट किया जाता है। इंडेंजर्ड का मतलब होता है लुप्त प्राय, वैसे स्पेसीज जो कि एकदम समाप्त होने वाले हैं, खत्म होने वाले हैं। बायोडाइवर्सिटी का मतलब जैव विविधता, जितने भी ऑर्गेनिज्म इस अर्थ पर हैं तो वो काफ़ी डाइवर्सिटी है उनमें, तो वो सारा इंक्लूड करके हम लोग बोलते हैं बायोडाइवर्सिटी, और उसके स्टडी हम लोग Geography, बायोलॉजी सारे सब्जेक्ट्स में करते हैं। नेचुरल वेजिटेशन का मतलब प्राकृतिक वनस्पति, वैसा वेजिटेशन जो कि नेचुरली एग्जिस्ट करता है, जिसे हमने नहीं उगाया, तो वो नेचुरल वेजिटेशन का पार्ट होगा। जैसे फॉरेस्ट, जो नेचुरल फॉरेस्ट हैं वो इसी के अंतर्गत आएंगे। तो नेचुरल वेजिटेशन का मतलब प्राकृतिक वनस्पति। तो यही था दोस्तों, ये क्लास सिक्स के जितने भी Geography के चैप्टर्स हैं उन सारे में से जितने इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं लगभग सभी वर्ड्स को मैंने कवर किया, और I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, और, और ऐसे ही और भी वीडियोज अवेलेबल हैं साइंस के सिक्स के क्लास के साइंस के जितने भी इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं वो सारे। धन्यवाद दोस्तों।